Hello everyone, welcome to my channel Smile Learning. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं MCQ related chapter number 5 और इसकी मैंने डिटेल में पूरी इंफॉर्मेशन अपने एनसी जहाँ पहले वाली वीडियोस में डाली है, जहाँ पर मैंने एनसीईआरटी पूरी कंप्लीट कराई है कि आपको कौन से पॉइंट्स करने हैं इंपॉर्टेंट। उसमें से मैंने ये पूरा चैप्टर कंप्लीट किया है पार्ट में डिवाइड कर कर, तो आप वहाँ पर जाकर पहले पढ़ लें और उसके बाद ही MCQ अटैम्प्ट करें, तभी आपको समझ लगेगी कि MCQ कैसे अटैम्प्ट करने हैं और इसका राइट आंसर कैसे आपको मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा है, विनय पिटक के एक ग्रंथ है जो अभिलिखित करता है। 2016 सितंबर में ये क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन ए है शासकों के मध्य बातचीत होती थी, बी बौद्ध के नियमों के बारे में बताया गया है, सी जैन धर्म की शाखाओं के बारे में बताया गया है और डी वैदिक कर्मकांड के बारे में बताया गया है। तो इसका राइट जो आंसर है वो है बुद्ध के नियमों के बारे में बताया गया, क्योंकि विनय पिटक एक ग्रंथ है जिसमें बुद्ध के बारे में बताया गया है, तो बी इसका राइट आंसर होगा। सेकंड क्वेश्चन है, महाजनपद काल के दौरान कई तरह के कर वसूले जाते थे, इनमें से एक था भाग। भाग की क्या दर थी? 2012 मई में ये क्वेश्चन पूछा गया है। ए में दिया गया है एक बटा चार थी, बी में दिया गया है एक बटा दो थी, सी में दिया गया है एक बटा तीन थी और डी में दिया गया है एक बटा छः थी। तो इसका राइट आंसर जो है वो है एक बटा छः थी इसकी, जिसे भाग कहा जाता था। भाग क्या था? एक टैक्स था। जब महाजनपद से महाजनपद राजा बनने लग गए तो उन्होंने टैक्स वसूलने जो कि शुरू कर दिए, क्योंकि उस टाइम राजा जो कि सेना रखने लग गए थे और उपहार के ज़रिए काम नहीं लिया जा सकता था, तो वो क्या करते थे, टैक्स लगाना उन्होंने शुरू कर दिया। तो इस तरह उन्होंने अपनी राजधानी को सुरक्षित करने के लिए और पूरा शासन व्यवस्था बनाने के लिए वो टैक्स वसूला करते थे। तो उसे क्या कहा जाता था? भाग कहा जाता था, जिस जिस जो कितना था, एक बटा सिक्स था। नेक्स्ट है थर्ड क्वेश्चन, अंधकाश अंधकाशा महाजनपदों की किलेबंदी का कारण क्या था? यानी कि महाजनपद के राजा किलेबंदी क्यों बनाते थे, इसका कारण क्या था? 2011 जून में ये पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन हमें दिया गया है उस क्षेत्र में लकड़ी, ईंटों व पत्थरों की उपलब्धता थी। सेकंड था वह अपनी संपदा व सत्ता का प्रदर्शन करते थे। थर्ड, शासकों के आक्रमण के डर से वह ये सुनिश्चित करते थे कि वह सुरक्षित हैं। और फोर्थ है ये युद्ध परंपराओं का प्रतीक चिन्ह है। ऐसा कुछ भी नहीं वहाँ पर लिखा हुआ है कि युद्ध परंपरा का प्रतीक चिन्ह है, ये तो बिल्कुल रॉन्ग क्वेश्चन है। उस क्षेत्र में लकड़ी, ईंटों और पत्थरों की उपलब्धता थी, ये सही है। सेकंड है वो अपनी संपदा और सत्ता का प्रदर्शन करते थे, ये डाउट में है, बट ये ऑप्शन बिल्कुल ही क्लियर कट वहाँ पर दिया गया है एनसीईआरटी के बुक में कि शासक के आक्रमण के डर से वह सुनिश्चित करते थे कि वह सुरक्षित हैं। तो ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बनता है क्योंकि वहाँ पर लिखा है क्लियर कट, तो इसका राइट आंसर जो कि है वो थर्ड होगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा कथन गणों और संघ के विषय में सही नहीं है? नेगेटिव पूछा गया है सबसे पहले, तो आप जब भी नेगेटिव पूछे गए हों क्वेश्चन प्लीज़ अंडरलाइन कीजिए। कई बार वैसे भी वहाँ पर अंडरलाइन किए ही गए होते हैं, बोल्ड किया होता है उन्होंने, क्लियर किया, आपको पता चल जाए कि नेगेटिव पूछा है। कई बार नहीं भी दिया गया हो तो क्वेश्चन प्लीज़ ध्यान से ज़रूर पढ़ लेना। फर्स्ट ऑप्शन दिया गया है एक गण या संघ में कई शासक रहते थे, ये बिल्कुल सही है। वह सभाओं में मिलते जुलते थे, ये बिल्कुल सही है क्योंकि संघ का मतलब ही सभा होता था जहाँ पर वो बातचीत करते थे, डिस्कशन करते थे कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है। थर्ड ऑप्शन में वहाँ पर दिया ही गया है कि वह चर्चा और बहस के द्वारा निर्णय लेते थे, ये भी बिल्कुल सही है। और फोर्थ ऑप्शन में दिया गया है महिलाओं और दास भी सभाओं में भाग ले सकते थे, ये बिल्कुल ही रॉन्ग है। महिलाएँ और दास जो कि सभाओं में भाग नहीं ले सकते थे, वहाँ पर लिखा हुआ है। तो अपने इन्होंने नेगेटिव पूछा था तो इसका राइट आंसर जो कि है फोर्थ बनेगा। बाकी सब जो ऑप्शंस ये दी गई है वे बिल्कुल राइट हैं। नेक्स्ट है, कामाकार कौन होते थे? ए है भूमि मालिक, बी भूमिहीन मजदूर थे, सी व्यापारी थे या डी कोई भी नहीं था। तो इसका राइट आंसर जो है वो है भूमिहीन मजदूर होते थे, जिसे कामाकार कहा जा जाता है। ये घुमाकर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए इस चीज ऐसे जैसे वर्ड्स का आप पूरी तरह कंप्लीट ध्यान रखें जब भी आप NCERT पढ़ रहे हों। नेक्स्ट सिक्स क्वेश्चन है, ए महाजनपदों में औरतों और शहरों सॉरी शहरों नहीं शूद्रों को वेद के अध्ययन की आज्ञा नहीं थी। और बी है वज्जी संघ में औरतें दास कामाकार असेंबली सभा में भाग ले सकते थे। तो सही चुनो का उन्होंने पूछा है। सबसे पहले ऊपर वाला जो है महाजनपदों में औरतों और शूद्रों के वेद वाला, ये बिल्कुल ही राइट है क्योंकि उस टाइम जो कि है शूद्रों और औरतों को बिल्कुल भी जो कि आज्ञा नहीं थी कि वह वेद का ध्यान कर सके, वह सिर्फ वेद का उच्चारण कर सकते थे, उन्हें सुन सकते थे, बट उनका ध्यान नहीं कर सकते थे, वहाँ पर क्लियर दिया गया है। तो ये बिल्कुल सही राइट ऑप्शन बनती है। सेकंड पूछा गया है वज्जी संघ में औरतें दास कामाकार असेंबली सभा में भाग ले सकते थे, ये रॉन्ग है। वो औरतें दास और जो खेती और मजदूर होते थे जिसके बारे में हमने पहले डिस्कस किया, वो भाग नहीं ले सकते थे। तो ये जो कि ये राइट है। उन्होंने क्या कहा, सही चुनो, तो अपना ए फर्स्ट ही जो बिल्कुल राइट आंसर है, बाकी जो कि है रॉन्ग है। नेक्स्ट है सेवन्थ, अजात शूद्र का मंत्री कौन था? A Mahavir, B Harisen, C Vassakar और डी कवन। इनके बारे में हमने कुछ नहीं पढ़ा। महावीर जो कि है एक बुद्ध थे और हरिसेन बी बारे भी हमने नहीं पढ़ा अभी तक। तो वरस्कार के बारे हमने पढ़ा, उसमें क्लियर कर दिया गया है कि अजात शूद्र का मंत्री जो था वो वरस्कार ही था।
नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है डी, गण और संघ किससे संबंधित थे? ए ऑप्शन सभा, बी युग, सी बुद्ध और डी युग। तो यहाँ पर राइट आंसर जो है इसका बुद्ध ही बनेगा, क्योंकि सभा हमने पढ़ा था, गण और संघ सभा थी, एक वर्ड का आंसर दिया गया है। बी यज्ञ नहीं हो सकता, युग नहीं हो सकता, ये तो बिल्कुल रॉन्ग आंसर है, तो सी इसका राइट आंसर हुआ। नेक्स्ट है महाजनपद काल कृषि में परिवर्तन। फर्स्ट, हाल के फाल अब लोहे के बनने लग गए, यानी कि जब महाजनपद आया तो तब हाल के फाल जो की है वो लोहे के बनने लगे थे। और नेक्स्ट है लोगों ने धान के पौधों का रोपण जो कि है शुरू कर दिया था। थर्ड, इसमें करम तोड़ जो कि मेहनत लगती थी, ये काम ज़्यादातर मजदूर करते थे। और फोर्थ है ये सभी ऑप्शन बिल्कुल सही हैं, तो इस फोर ए सभी ऑप्शन बिल्कुल राइट हैं, इसमें कोई भी रॉन्ग नहीं है। नेक्स्ट है मगध के नज़दीक वज्जी की राजधानी कौन सी थी? A Pataliputra, B Rajgriha, C Vaishali और डी कसाबी। तो मगध के नज़दीक जो वज्जी है था उसकी राजधानी थी वैशाली, और पाटलिपुत्र जो की थी वो मगध की थी, मगध की पाटलिपुत्र थी। तो यहाँ पर दो क्वेश्चन बनते हैं, आप इसे ज़रूर ध्यान रखें। नेक्स्ट था अश्वमेध का क्या मतलब था? ए रथ, बी घोड़ा, सी हाथी और डी गाय। अश्वमेध जो था वो घोड़ा था। आपने पहले ही चैप्टर में जब हम स्टार्ट करते हैं तब पढ़ा था कि तब के राजा जब चुने जाते थे लोगों द्वारा तो एक अश्वमेध यज्ञ करवाया जाता था, यानी कि राधा राजा के जरिए एक घोड़ा छोड़ा जाता था जिसे अश्वमेध के नाम से जाना जाता था। तो इस तरह यहाँ पर क्लियर कट हो जाता है कि अश्वमेध जो कि एक घोड़ा है। नेक्स्ट था ट्वेल्व क्वेश्चन, कौन सा शासक वज्जी संघ पर आक्रमण करना चाहता था? A Bimbisara, B Ajatasattu, C Sikandar और डी कोई भी नहीं। तो इसका राइट आंसर जो है अजातशत्रु है, क्योंकि बम्बी और अजातशत्रु जो कि है दोनों ही राजा थे मगध में रहा करते थे और वज्जी उसके नज़दीक की एक राजधानी थी और जिसमें अजातशत्रु जो कि है वज्जी पर आक्रमण कर कर उसे अपना राजधानी में हिस्सा बनाना चाहता था। तो ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है, आप इसे ज़रूर अच्छी तरह से याद कीजिए। नेक्स्ट है थर्टीन, मगध विचार करो मगध के बारे में। ए 200 साल के भीतर मगध सबसे महत्वपूर्ण जनपद बन गया, गंगा और कावेरी नदी मगध से होकर बहती थी। बी ऑप्शन है यातायात, जल वितरण और जमीन के उपजाऊ बनाने के लिए ये महत्वपूर्ण थी। सी ऑप्शन दिया गया है कि मगध का एक हिस्सा जंगलों से उपज बनाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण था और डी था यहाँ के हाथियों को पकड़कर उन्हें प्रशिक्षित कर सेना के काम में लिया जाता था। तो यहाँ पर ऑप्शन दी गई है सही चुनो। ए फर्स्ट दिया गया है ए और बी दोनों सही है, सेकंड दिया गया है सी डी सी डी सही है, थर्ड दिया गया है बी सी डी सही है और फोर्थ दिया गया A B C D C D सही है। तो इसमें अगर हम देखें तो सबसे पहले हम अगर देखते हैं इस ऑप्शनों में से तो यहाँ पर राइट आंसर बी है, सी है, क्योंकि उस टाइम जंगल बहुत उपजाऊ थे इसलिए मगध सबसे ज़्यादा फेमस राज्य था, वहाँ पर हाथी थे इसलिए सबसे बहुत फेमस था। बट गंगा और कावेरी, कावेरी नदी नहीं, वहाँ सोन नदी बहती थी। तो यहाँ उन्होंने घुमाकर ये उल्ट कर दिया कि यहाँ पर कावेरी नदी है, नहीं सोन नदी थी, इसलिए ये रॉन्ग हो गया। तो हमारी ऑप्शन कौन सी सही है, बी सी और डी। अब हम देखते हैं कि कहाँ पर पूछा गया है, तो third option B C D और बिल्कुल सही है। नेक्स्ट फोर्टीन, तेईस सौ साल पहले मैसेडोनिया के राजा सिकंदर के बारे में गलत चुनो, यानी कि गलत चुनना है। वह मिस्र और पश्चिमी एशियाई के कुछ राज्यों को जीतता हुआ भारतीय उपमहाद्वीप के ब्यास नदी के किनारे तक पहुंचा, ए ऑप्शन में दिया गया है। बी दिया गया है जब उसने मगध की ओर कूच करना चाहा तो उसके सिपाहियों ने इनकार कर दिया, ये भी बिल्कुल सही है। सी उस वक्त मगध का धननंद का राजा था, ये थोड़ा डाउट में है। डी भारत के शासकों के पास पैदल रथ और हाथियों की बहुत बड़ी सेना थी, ये बिल्कुल राइट आंसर है, क्योंकि उनके पास पैदल रथ, हाथी और पैद ये सभी सेना थी, तो इसीलिए उनके सिपाही ने, मैसेडोनिया के राजा के सिपाही ने उसे इनकार किया था, तो ये तो बिल्कुल सही है। मगध के बारे में मैंने अभी ऊपर पढ़ा कि बिंबिसार अजातशत्रु के बारे में बताया गया है कि दो राज्य थे, तो धनरा धननंद राजे के बारे में कोई डिस्कस नहीं किया गया, तो ये रॉन्ग ऑप्शन में हो गया। जब उसने मगध की ओर कूच करना चाहा तो उसके सिपाही ने इनकार कर दिया, ये बिल्कुल सही है। वो मिस्र को जीतता हुआ बिल्कुल नज़दीक पहुंच चुका था उपमहाद्वीप के ब्यास नदी के किनारे, ये भी बिल्कुल राइट आंसर है। तो इसका गलत आंसर सी था, तो इसका सी जो है वो गलत है। नेक्स्ट है उत्तर वैदिक ग्रंथ कहे जाते हैं, ए सामवेद, बी यजुर्वेद, सी अथर्ववेद या डी सभी। तो ये सभी ही इसमें शामिल है, ये इसका राइट आंसर है। सिक्सटीन है महाजनपद के काल में कौन से कर लगाए जाते थे, यानी कि कौन से टैक्स लगाए जाते थे उसके बारे में बताया। ए ऑप्शन है उपज एक बटा का हिस्सा करके रूप में निर्धारित किया जाता था जिसे बाग कहा जाता था, हमने पहले ही डिस्कस किया। बी ऑप्शन है पशुपालकों को जानवरों पर भी कर देना पड़ता था, ये बिल्कुल राइट आंसर है। सी कारीगरों और बुनकरों, लोहार और सुनार ऊपर भी कर लगाए जाते थे, सभी कर लगते थे, ये सभी कर लगते थे, सभी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। सेवनटीन है विचार करो, ए जनपद के लोग मिट्टी के बर्तन बनाते थे, बी कुछ घूसर ग्रे और लाल रंग के होते थे जिन्हें चित्र घूसर पाथा यानी कि प्रिंटेड ग्रे वेयर के नाम से जाना जाता था, और सी था ये बर्तन मोटे होते थे, और डी है इन बर्तनों पर चित्रकारी की गई थी। क्या कहा है, गलत चुनो कहा गया है। और वन ए है सही है, बी सही है, सेकंड ऑप्शन में पूछा गया, थर्ड ऑप्शन में दिया गया सी है या डी। तो इसमें गलत जो है वो है सी है, क्योंकि ये बर्तन मोटे होते थे नहीं, ये बर्तन पतली सतह और चीकनी पतले होते थे, मोटे नहीं होते थे। वहाँ पर दिया गया है साइड में बुक में एक छोटा सा, तो सी ऑप्शन जो कि गलत है और गलत ही पूछा था, तो इसका राइट आंसर थर्ड हुआ। नेक्स्ट है एटीन, विचार करो लगभग पचास वर्ष से हम अपने शासकों का चुनाव मतदान के जरिए कर रहे हैं। ये बिल्कुल सही है, स्टार्टिंग में बुक में पहली लाइन ही है। बी है, वैदिक काल में कुछ राजे लोग दोबारा दोबारा चुने जाते थे, ये बिल्कुल सही है। और सी है, तीन हजार साल पहले राजा बनने की इस प्रक्रिया में कुछ परिवर्तन दिखाई दिए। सही चुनो, ए बी जहाँ ए बी दोनों है और फोर्थ है ए और बी। यहाँ पर ए ऑप्शन लिखना था और डी लिखा गया, तो इसका राइट आंसर जो है ये तीनों ऑप्शन बिल्कुल सही है, तो फोर्थ इसका आंसर है, ये बिल्कुल सही है तीनों ऑप्शंस। नेक्स्ट है नाइनटीन, उत्तर वैदिक ग्रंथ के बारे में कौन सा सही है? ए, इनमें से सामाजिक नियमों के बारे में बताया गया। बी, पुरोहितों द्वारा रचित इन ग्रंथों में विभिन्न प्रकार के उन्निष्ट और उनके संपादन की विधियां बताई गई। ए फर्स्ट में दिया गया ए ऑप्शन सही है, बी में सेकंड में दिया गया ए बी सही है, थर्ड में दिया गया बी और फोर्थ में दिया गया ना ही वन और ना ही टू, तो ये दोनों ऑप्शन बिल्कुल सही है। सामाजिक नियमों के बारे में बताया गया और ये पुरोहितों द्वारा जो कि यहाँ पर उन्निष्ट कराए जाते थे। पुरोहित किन्हें कहा जाता था? पंडित। ट्वेंटी आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, कहाँ पर शासन व्यवस्था की स्थापना की जिसे प्रजातंत्र कहा जाता है? ए महानगढ़, बी मगध में, सी मिस्र में और डी यूनान में। तो इसका राइट आंसर जो है यूनान में। बुक के लास्ट पार्ट टू में आप देख सकते हैं, लास्ट में दिया गया है यूनान में एक ऐसा जहाँ पर शासन व्यवस्था चलाई गई जिसे प्रजातंत्र कहा गया। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए और मुझे कमेंट कर कर बताना कि आपके ट्वेंटी में से कितने क्वेश्चन आए हैं। Thank you for.